चलिए डायरेक्टली चलिए डायरेक्टली लिखना सीखे इस टाइप के integration का आंसर। जब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे तो हमें दो टर्म मिलेगी। पहली टर्म क्या होगी, थ्री एक्स माइनस टू, इसकी पावर, पावर पे ध्यान दीजिएगा, five by two upon five by two, और इसमें इंटू करना है ये जो एक्स का कोफिशिएंट है वो, तो थ्री हमने इंटू कर दिया। और दूसरी वाली जो टर्म होगी वो भी कुछ ऐसी मिलेगी, थ्री एक्स माइनस टू, इसकी power three by two divided by three by two, और इसमें भी जो एक्स का कोफिशिएंट है वो डिनोमिनेटर में क्या करना है, इंटू। अब जस्ट हमारा काम क्या बच रहा है, इन दोनों के जो कोफिशिएंट्स है वो फाइंड करना है। तो जो पहली वाली टर्म का जो कोफिशिएंट्स होगा उसमें आप ये टर्म देखें और ये एक्स वाली टर्म देखें, इनका जो रेशो है वो एज it is ले लीजिए, तो टू बाय थ्री, और दूसरी वाली जो टर्म है इसके कोफिशिएंट्स के लिए इन इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस इन दोनों का product, so two into one कितना हो जाएगा two, minus three into minus two कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, डिवाइडेड बाय जो पहले वाली टर्म है उसका एक्स का कोफिशिएंट, उससे डिवाइड करना है, तो ये हो जाएगा एट बाई टू और फोर के बराबर, तो यहाँ पर मिलेगा हमें फोर। ये हो गया इसका डायरेक्ट आंसर, और इसको जब हम पूरा सिंप्लीफाई कर लेंगे तो हमें ये आंसर मिलेगा। और इस टाइप के किसी भी प्रॉब्लम में आप ये चेक कर सकते हैं।